तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि चूटियान जाता है अपने मास्टर के पास फ़ीस पे करने के लिए, जहाँ पहले तो जनाब को इतनी ज़्यादा नर्वसनेस हो रही थी, लेकिन बाद में ऐसा कमाल दिखाता है ना कि फ़ीस पे करने आए सारे स्टूडेंट उसके फ़ैन बन जाते हैं और फिर टीचर के ताव दिखाने पर वो उनको भी अच्छी खासी सबक सिखा देता है और फिर उन्हें टीज करता हुआ वहाँ से निकल लेता है। इस एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है चूटियान को, जो कि अपने सबकॉन्शियस माइंड में था और उसे उसके फादर की आवाज़ सुनाई देती है, जो उसे कह रहे थे कि बच्चे मैं तुम्हारा पापा हूँ और मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास कोई एक हिडन टैलेंट मौजूद है और इस टैलेंट का पता लगाने के लिए वो उसे एक टास्क देते हैं। इस टास्क के अकॉर्डिंग टियान के फादर ने उसे जितने भी स्पिरिट स्टोन दिए हैं मतलब वो टेन बिलियन स्पिरिट स्टोन, उसे पूरे के पूरे स्टोन्स को तीन महीने में खत्म करना है। यहाँ हमारे पापा डांटते हैं पैसे खर्च करने से, इसके पापा उड़ाने को कह रहे हैं और वो भी एक आध रुपए नहीं, दस बिलियन। अच्छा comment करके मुझे बताना तो कि टेन बिलियन में कितने ज़्यादा ज़ीरो होते हैं, क्या आपको पता है? इसके बाद टियान के डैड उसे कहते हैं कि अगर तुमने ये पैसे खर्च कर दिए ना तो इसके बाद तुम्हें मेरी प्रॉपर्टी में से कुछ और हिस्सा मिलेगा। तो ये सुन के टियान खुश होकर कहता है कि पप्पा ये तो बहुत आसान है। अब वो भी तो उसके अब्बा ठहरे, कहते हैं कि पहले पूरी कंडीशन तो सुन लो, अभी से इतना ज़्यादा खुश हो रहे हो। जहाँ पहली कंडीशन ये थी कि पैसे खर्च करने की कोई वजह होनी चाहिए और वो वजह लीगल होनी चाहिए। तीन महीने होने के बाद उसके पास एक रुपया भी नहीं बचना चाहिए। दूसरा कंडीशन ये था कि उसे किसी और के ऊपर खर्च नहीं करना, बल्कि उसे सारे के सारे स्पिरिचुअल स्टोन्स अपने ऊपर खर्च करना है, अपने लिए खर्च करना है। तीसरी कंडीशन ये थी कि उसे फालतू के खर्चे नहीं करने हैं, लाइक जो पसंद आया वो खरीद लिया, जो खाने का मन किया वो खा लिया, कि फिजूल खर्चे करके ही सारे पैसे उड़ा दिए। इसके बाद वो कहते हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, तुम्हें किसी भी प्रॉपर्टी को खराब नहीं करना है और तीन महीनों का टाइम है तुम्हारे पास पूरे टियानफेंग अकेडमी का बेस्ट मास्टर बन के दिखाना है। इसके बाद उसके डैड उसके ऊपर लाइटनिंग करके उसे थोड़ी सी हेवनली पावर देते हैं, जिससे तो हमारे टियान का पूरा का पूरा हुलिया ही चेंज हो जाता है और अब वो पहले से भी ज़्यादा पावरफुल था, जहाँ उसके डैड कहते हैं कि इस पावर का यूज़ तब करना है जब वो कहीं फंस गया हो। अब इतना सब कुछ समझाने के बाद वो उसे बड़े प्यार से कहते हैं अब फुटो यहाँ से। वापस आने के बाद वो नींद से उठता है, उसे तो लग रहा था कि ये सपना है, लेकिन फिर जब उसकी नज़र अपने कपड़ों पे पड़ती है तो उसे यकीन हो जाता है कि हाँ ये सच था। तभी टियान को अचानक से याद आता है कि आज तो उसकी क्लास है, उसे फटाफट कॉलेज जाना होगा। तो वो फटाफट कॉलेज के लिए दौड़ लेता है, जहाँ वो अकेडमी जाते हुए रास्ते में सोच रहा था कि तीन महीने में उसे इतने सारे स्पिरिट स्टोन खत्म करने हैं, साथ में उसे टियानफेंग अकेडमी का मोस्ट पावरफुल पर्सन भी बनना है। पता नहीं आखिर उसके डैड के दिमाग में चल क्या रहा है, चाहते क्या है। इसके बाद हमें नोटिस बोर्ड के सामने कुछ बच्चों की भीड़ दिखाई जाती है जो आपस में टियान के बारे में बात कर रहे थे। देखो क्या ये वही लड़का है ना जिसने फाइनेंस ऑफ़िस में टीचर के साथ मस्ती की थी, पर टियान का आउटफिट चेंज था जिससे उन्हें लगता है कि ये वो लड़का नहीं है, वो तो काफ़ी गरीब था, ये तो काफ़ी रिच है। पर गौर से देखने पर उन्हें पता लग जाता है कि अरे ये तो अपनी ड्रेस चेंज करके आया है, तो ये वही। और अब तो उन्हें ये भी महसूस हो जाता है कि टियान की पावर भी इंक्रीज हो गई है। अब उन लोगों ने पहले वाली टियान की फाइट देखी थी तो वो इससे डर के जाने लगते हैं कि हम चार्ट बाद में देख लेंगे। जब तक चू टियान नोटिस बोर्ड के आगे पहुँचा था तब तक सारे बच्चे रास्ता बदल के निकल लेते हैं और वो मन में सोच रहा था कि ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हुआ, ड्रेस चेंज करते ही सबका रवैया चेंज हो गया। तभी पीछे से एक लड़की उसे छूकर डरा देती है। उसकी तो जान निकलने वाली थी, फिर वो खुद को कंट्रोल करता है। जहाँ सामने वाली लड़की पूछ रही थी कि तुम्हें कौन सी क्लास में असाइन किया गया है, उसे खुद भी कहाँ पता था, तो वो नोटिस बोर्ड चेक करने लगता है, जहाँ काफी देर तक सर्च करने के बाद उसे पता लगता है कि उसकी क्लास टीचर शाओनिंग होने वाली है। तो ये सुनने के बाद तो उसकी साथ वाली लड़की के होश उड़ जाते हैं, क्या शाओनिंग? उसका ऐसा रिएक्शन देखने के बाद टियान पूछ रहा था इतना क्यों चौंक रही हो? तो वो लड़की काफी डरते हुए कहती है तुम्हें नहीं पता, टीचर जियाओनिंग पूरे टियानफेंग अकेडमी की फेमस डेविल टीचर के नाम से जानी जाती है। तुम्हें नहीं पता उनका गुस्सा कितना ज्यादा खतरनाक है, वो बहुत बुरे टेम्पर की है। वो तो स्टूडेंट्स को ऐसे ऐसे काम करने को कहती है जो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होते हैं, बहुत खतरनाक है वो, बहुत ज्यादा। उसके बारे में सोच सोच कर इस लड़की की हालत खराब हो रही थी। तो ये सुनकर टियान कहता है कि चल पागल, ऐसी थोड़ी होगी। तो ये सुनने के बाद वो कहती है कि क्या मैं तुम्हें शक्ल से झूठी लगती हूँ? जो भी उनकी क्लास से पढ़ के निकलता है ना, या तो वो मर जाता है या तो उसकी हालत इतनी बुरी हो जाती है ना कि सीधा बिस्तर पे पहुंच जाता है। इसलिए मैं तुम्हें बता रही हूँ, अगर अपनी जान बचानी है ना तो यहाँ से भाग लो। और हमारे टियान का रिएक्शन तो ऐसा था कि है बड़ा। और फिर वो कुछ सोचता हुआ पहुंच जाता है अपनी क्लास के सामने, जहाँ जाने के बाद बस वो उसी लड़की की बातों को सोच रहा था कि क्या वो सच थे या झूठ। और फिर खुद को समझाते हुए कहता है कि नहीं, वो लड़की पागल थी, शायद बड़ा चढ़ा के बोल रही होगी। और फिर वो क्लास के अंदर जाकर टीचर को खुद से इंट्रोड्यूस कराते हुए कहता है कि मैं यहाँ का न्यू स्टूडेंट हूँ। वो तो उसे काफी गुस्से में घूर के देख रही होती है और फिर कहती है कि अच्छा तो तुम नए स्टूडेंट हो, नाम क्या है तुम्हारा? और वो इतने गुस्से में देख रही होती है ना कि बेचारे टियान की हालत खराब हो जाती है। वो थोड़ी देर के लिए अपना नाम ही भूल गया था। और इतनी ही देर में हमारी टीचर का सब्र खत्म होकर उन्हें गुस्सा भी आ जाता है। वो पकड़ के अपना चौक उठाकर दे मारती है उसे, जिसे वो आसानी से डॉच कर चुका था। पर ये अटैक पावरफुल था क्योंकि उस चौक के चीथड़े उड़ जाते हैं। और फिर वो टियान के पास काफी गुस्से में आते हुए कहती है, इतना ज्यादा हेसिटेट कर रहे हो नाम बोलने में, मुझे इस तरह के डरपोक और स्टूपिड बच्चे अपनी क्लास में नहीं चाहिए, इसलिए बताओ मुझे तुम्हारा नाम क्या है और कहाँ से आए हो। तो टियान टीचर को अपना नाम बताते हुए कहता है कि वो बॉडी रिफाइनिंग क्लास से आया है। तो टीचर उसके बारे में सुन के स्माइल करते हुए कहती है कि जाकर बैठ जाओ। उसके बैठने के बाद टीचर सबसे कहती है कि अब जब सारे लोग यहाँ मौजूद हैं तो मैं सबको अपने बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ कि मेरा नाम टीचर शाओनिंग है और तुम लोग मुझे टीचर शाओ के नाम से बुलाओगे। और अब जब तुम सबको मेरी क्लास में असाइन किया गया है तो तुम लोगों को मेंटली और हर तरीके से प्रिपेयर रहना होगा। तुमने किसी न किसी के मुंह से तो सुना ही होगा कि टीचर शाओनिंग कितनी ज्यादा रूड है और कितनी अच्छे से रूल्स को फॉलो करती है। अब तुम लोग अगर मेरी क्लास में हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा यहीं रहोगे। अगर मैंने तुम्हें कोई टास्क दिया और तुम उसे तीन बार से पहले कंप्लीट नहीं कर पाए तो तुम लोगों को वापस पिछली वाली क्लास में भेज दिया जाएगा, मतलब फेल कर दिया जाएगा। और इसके बाद तुम्हें ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिलेगी दोबारा उस क्लास को पढ़ने की जो पढ़कर यहाँ तक पहुंचे हो। ये सुनने के बाद तो बच्चों की हालत खराब होने लगती है कि जितना सुना था ये तो उससे भी ज्यादा रूड है। इसका मतलब इनके बारे में जो अफवाह उड़ रही थी वो सच था। उनमें से तो कुछ बच्चे वापस जाने की तैयारी करने वाले थे। और यहाँ हमारा टियान सोच रहा था कि कुछ तो बात है इस टीचर में, सबसे अलग है। टीचर सबको शांत कराते हुए कहती है कि अब जब तुम लोग इस क्लास के स्टूडेंट हो तो क्लास में मॉनिटर की भी जरूरत पड़ेगी, तो मैंने एक बॉक्स प्रिपेयर किया है जिसमें तुम सभी के नाम मौजूद है और अब मैं अपने स्पिरिचुअल पावर का यूज करके तुम में से दो पावरफुल स्टूडेंट्स को छांट कर बाहर निकालूंगी, जिसमें से एक क्लास मॉनिटर होगा और दूसरा डेप्यूटी मॉनिटर। तो इन सब में तो हमारे टियान को कोई खास इंटरेस्ट था नहीं। दूसरी तरफ टीचर शाओनिंग अपने पावर का यूज करके दो चिट बाहर निकाल लेती है, जहां पहला नाम एक लड़की का निकलता है जिसका नाम निंग था। टीचर उसे अपॉइंट कर देती है डेप्यूटी मॉनिटर के तौर पर, तो वो तो इस पोस्ट को काफी खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद टीचर चोटियान को खड़े होने को कहती है। उसके खड़े होने के बाद टीचर अनाउंस करती है कि ये आज से पूरी क्लास का मॉनिटर है। वो काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हुए कहता है कि टीचर क्या आप किसी और को नहीं बना सकती हैं? तो टीचर काफी साफ साफ शब्दों में कह देती है कि नहीं, अब बैठ जाओ, क्योंकि अब उन्हें पूरी क्लास को प्रोसेस बताना है एंट्रेंस एग्जाम का। तो ये सुनने के बाद टियान कहता है कि चलो मान लेते हैं टीचर की बात, अभी तो यहाँ अकेडमी का मास्टर भी बनना है, इतनी जल्दी पंगा लूंगा तो फंस जाऊंगा ना। उसके नीचे बैठने के बाद पीछे से निंग उसे बुलाते हुए कहती है कि अब से हम दोनों क्लास मॉनिटर हैं, तो आप मेरा ख्याल रख लेना प्लीज। ये सुनने के बाद तो हमारा टियान ब्लश करने लगता है और ये देखकर उस लड़की को हंसी आ रही थी। यहाँ टीचर सबको बताती है कि एंट्रेंस टेस्ट परसों स्टार्ट होंगे, इसलिए उस वक्त सारे स्टूडेंट को सुबह सुबह स्कूल हॉल में इकट्ठा होना होगा। इसके बाद वो बोर्ड पे एक ड्राइंग बनाने लगती है और कहती है कि ये उस टारगेट का है जिसे उन्हें हंट करना है और ये खतरनाक मॉन्स्टर टियानफेंग एकेडमी के पीछे जो माउंटेन है वहाँ पाया जाता है। ये थर्ड लेवल का मॉन्स्टर बीस्ट था जिसे देखने के बाद सबकी हालत खराब होने लगती है कि इस बीस्ट को तो कोई फाउंडेशन लेवल का स्टूडेंट भी नहीं मार सकता, वो लोग तो अभी नए नए हैं, क्योंकि वो सारे स्टूडेंट बॉडी रिफाइनिंग लेवल पर थे। उन सभी को तो लगता है कि ये टास्क बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है, वो कर ही नहीं पाएंगे। अब टीचर सबको फेल कर देगी और उससे भी बुरा होगा अगर उस मॉन्स्टर के हाथों मर गए तो। तो वो टीचर से पूछ रहे थे कि क्या वो स्कूल ड्रॉप कर सकते हैं, तो टीचर कहती है कि नहीं, ये अलाउ ही नहीं है जब तक तुम ट्राई ना कर लो। अब ये सब जहाँ सबको डरा रहा था, वहीं हमारे टियान को इंटरेस्टिंग लगता है और वो एक मिस्टीरियस सा लुक भी देता है। उसके इस मिस्टीरियस से लुक के साथ ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म। आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी comment करके जरूर बताना। साथ ही अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दो। तब तक के लिए bye bye, tata, take care.